नमस्कार, ये है The National Bulletin. आइए एक नजर डालते हैं आज दिन भर की बड़ी खबरों पर। दिल्ली एमसीडी उपचुनाव में आपका डंका, पांच में से चार सीट पर कब्जा। दिल्ली के पांच वार्डों के उपचुनाव में आम आदमी पार्टी ने बड़ी बाजी मारी है। पांच में से चार वार्डों में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है, वहीं एक सीट कांग्रेस के खाते में गई है। Covaxin तीसरे चरण का क्लिनिकल ट्रायल इक्यासी फीसदी रहा प्रभावी। कोरोना महामारी से बचाव के लिए देश की शीर्ष फार्मास्यूटिकल कंपनी Bharat Biotech ने Covaxin टीका विकसित किया है। Bharat Biotech ने एक बयान में कहा है कि तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल में Covaxin इक्यासी फीसदी प्रभावी पाई गई है। पीएम की मां के खिलाफ अभद्र भाषा पर बवाल, दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने की निंदा। बीबीसी पर एक कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां के लिए इस्तेमाल की गई अभद्र भाषा की दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष मनजिंदर सिंह सिरसा ने निंदा की है। सिरसा का कहना है कि किसी की मां बहन को गाली देने वाला व्यक्ति सिख तो हो ही नहीं सकता। दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल लगवाएंगे कोरोना वैक्सीन। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कल सुबह साढ़े नौ बजे वैक्सीन लगवाएंगे। मुख्यमंत्री दिल्ली के लोकनायक अस्पताल में वैक्सीनेशन के लिए जाएंगे। बता दें कि सीएम केजरीवाल कोमॉर्बिड है। असम चुनाव में सीट बंटवारे को लेकर गृहमंत्री के आवास पर हुई बैठक। असम चुनाव के लिए भाजपा के सीट बंटवारे के मुद्दे पर एक बहुप्रतीक्षित बैठक गृह मंत्री अमित शाह के आवास पर हुई। इस बैठक में असम के मुख्यमंत्री सहित कई नेता मौजूद रहे। Tapsee Pannu और अनुराग कश्यप के घर पर आयकर विभाग का छापा। आयकर विभाग ने बुधवार को अनुराग कश्यप समेत कुछ फिल्मकारों से संबंधित परिसरों और अभिनेत्री Tapsee Pannu के परिसरों पर छापे मारे। अधिकारियों ने यह जानकारी दी कि production house Phantom film Anurag Kashyap ने शुरू किया था, जिसे अब बंद कर दिया गया है। चौथे टेस्ट मैच से पहले इंग्लैंड के कुछ खिलाड़ी बीमार, मौसम में आया बदलाव बना कारण। भारत और इंग्लैंड के बीच गुरुवार से नरेंद्र मोदी स्टेडियम में चौथा टेस्ट मैच शुरू होना है, लेकिन उससे पहले ही मौसम में अचानक आए बदलाव के कारण इंग्लैंड के कुछ सदस्य बीमार पड़ गए।
हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।